आईपियल 2022 का प्लेओफ खेलेगी ये चार बड़ी टीमें जिया दोस्तो कौन सी है वो टीमें बताएंगे आपको इस वीडियो में आगे लेकिन इससे पहले अगर आप भी हैं आईपियल के फैन तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक कर दिजे साथी दोस्तो आपके मुताब मगर मदिकरम में तिलक औरमा के अर्ष सतक के दम पर मुंबई नियंसने निधारित 20 ओबर में 7 विकेट गवांकर 155 नन मनाए 156 के लक्ष का पीछा करने उत्री चेन्नी सुपर किंग्स की भी सुरुवात अच्छी नहीं रही टीम को पहले ही ओबर की पहली गेन पर रितु सुपर किंग्स को जीत दिलाई अब चेन्नी सुपर किंग्स की इस मुकाबले में जीत के बाद पॉंच टेबल पे भी बड़े उलट फेर हुए हैं तो चलिए दोस्तों पहले निधे डालेते हैं आईपेल 2022 के लेटिस्ट पॉंच टेबल पर दोस्तों आपको बताते कि मु कता नाइटरस है जिसने 7 में से 3 मुकाबले जीते हैं वहीं 6 अस्तान पर दिली कैप्टल्स की टीम है जिसने 6 में से 3 मुकाबले जीते हैं जबकि संदेज सरदाबाद की टीम 5 वे अस्तान पर है संदेज सरदाबाद ने 6 में से 4 मुकाबले जीत कर 4 अस्तान पर मौजूद ह जबकि राजस्थान डॉयल्स की टीम 6 में से 4 मुकाबले जीत कर अंक तालिका में 3 अस्तान पर मौझूद है रॉयल चेलिंजेस बैंगलॉर की टीम 7 में से 5 मुकाबले जीत कर अंक तालिका में 2 अस्तान पर है वहीं आईपेल 2022 की लेटेस्ट पॉइंस टेबल में गुजराट टाइटन्स की टीम 6 में से 5 मुकाबले जीत कर पहले पायदान पर मौझूद है दोस्तो वहीं बात करें अगर 4 प्लेओफ की टीमों के बारे में तो आपको बता दे कि इस साल गुजराट टाइटन्स रॉयल चेलिंजेस बैंगलॉर, राजसान रॉयल्स और लखनों सुपर जॉइंस के आईपेल 2022 के प्लेओफ में खेलने की ज़्यादा उम्मीदे है तो दोस्तो आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज्यादा से यदा लोगों तक सेयर कीजिए, अपना बहुमुली समय देने के लिए धन्यबाद